ब्रह्म मुहूर्त में उठने से क्या फ़ायदे होंगे? कौन कौन सी चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी होनी स्टार्ट होंगी? कौन कौन से चेंजेस आपकी लाइफ में आने लगेंगे? आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी। हेलो एंड welcome, मैं हूं Priti. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसी के बारे में बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त में उठने से आपकी सारी विशेष पूरी होने लगेगी। आपके लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सब कुछ सॉल्व होने लगेगा। आपके पास आपकी लाइफ से जुड़े जो भी प्रॉब्लम्स हैं उन सब का सल्यूशन होगा। आप जो कुछ भी चाहते हैं वो आपको मिलने लगेगा। आपकी लाइफ में कुछ अच्छा, कुछ नया पॉजिटिव चेंजेस आना स्टार्ट हो जाएगा। सब कुछ बदलने लगेगा। ब्रह्म मुहूर्त का जो टाइम है वो है 3:30 टू 5:30 के बीच का, यानी कि सूर्य के निकलने से डेढ़ घंटे पहले। अगर आप सूर्य के निकलने से डेढ़ घंटे पहले उठते हैं, यानी आप ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं, तो आप अपने लिए जो भी चाहेंगे, जो भी सोचेंगे वो आपको ज़रूर मिलेगा। इस टाइम इन्वायरमेंट में बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी होती है और जब आप सुबह उठते हैं तो ये एनर्जी आपको मिलती है। इस टाइम पे हम किसी भी चीज़ को बहुत ही आसानी से मैनिफेस्ट कर सकते हैं। इस टाइम पर कुछ भी सोचना, कुछ भी करना काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। अगर आप स्पिरिचुअल तरीके से देखें या मानें तो सभी देवी देवताओं का विचरण जो है वो मॉर्निंग में होता है। मॉर्निंग में 3:30 टू 5:30 ब्रह्म मुहूर्त में सभी देवी देवताओं का विचरण होता है। ऐसे में अगर हम सुबह जल्दी उठते हैं, अगर हम इस बीच उठते हैं तो भगवान की कृपा हमारे ऊपर बनी रहती है, उनका आशीर्वाद हमारे साथ रहता है और ऐसे में फिर उनका आगमन भी हमारे यहाँ होता है। हम पर उनकी कृपा हमेशा बनी रहती है। इसीलिए ये कहा जाता है कि सुबह हमें जल्दी उठना चाहिए और मॉर्निंग में यानी सुबह हमें वो सारे काम ज़रूर करने चाहिए जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, यानी अपने दिन की शुरुआत हमें अच्छी चीज़ों से करनी चाहिए। हर चीज़ को हम दो तरीके से देख और समझ सकते हैं, स्पिरिचुअल तरीके से भी और साइंटिफिक तरीके से भी। साइंटिफिक तरीके से भी ये माना गया है कि सुबह उठना हमारे लिए हर तरीके से अच्छा है। हर तरीके की एनर्जी, पॉजिटिविटी हमें सुबह उठने से मिलती है। आजकल के प्रैक्टिकल लाइफ में लोग हर चीज़ को प्रैक्टिकल होकर के या फिर साइंटिफिक तरीके से देखते हैं। ब्रह्म मुहूर्त में उठने से हर तरीके से फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। ये आप चाहे स्पिरिचुअल तरीके से देखिए या साइंटिफिक तरीके से देखिए या फिर प्रैक्टिकल होकर के सोचिए। अगर हम साइंटिफिक तरीके से देखें तो मॉर्निंग का जो टाइम है, इस टाइम पे इन्वायरमेंट काफ़ी पॉजिटिव और एनर्जेटिक होता है। इसलिए ऐसे टाइम पे हम काफ़ी एनर्जेटिक और फ्रेश फील करते हैं और काफ़ी पॉजिटिव रहते हैं। ब्रह्म मुहूर्त यानी 3:30 टू 5:30 उठने से हमारा कॉन्शियस लेवल भी बढ़ता है और हमारा पेशेंस भी बढ़ता है। इससे हमारी हेल्थ भी अच्छी होती है और हमारे फेस पर एक नेचुरल ग्लो भी बना रहता है। हमारी ग्रोथ भी इससे अच्छी होती है।
क्योंकि जब हम सुबह जल्दी उठते हैं तो हमें काफ़ी टाइम मिल जाता है अपनी प्लानिंग के लिए, अपनी ग्रोथ के बारे में सोचने के लिए। मॉर्निंग में आप जो चीज़ें मांगते हैं या जो चीज़ें आप अपने मन में सोचते हैं वो चीज़ें ज़रूर पूरी होती हैं। ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके आप जो चीज़ें फील करते हैं वो चीज़ आपकी लाइफ में ज़रूर होता है। इसलिए इस टाइम आप कुछ भी नेगेटिव मत सोचिए, इस टाइम आप अच्छा सोचिए, अपने बारे में भी और दूसरों के बारे में भी। सुबह उठने के बाद भी अगर आपके मन में नेगेटिव थॉट्स हैं तो ये नेगेटिव थॉट्स आपको धीरे-धीरे करके और ज़्यादा नेगेटिव बनाती है। इसलिए इस नेगेटिव थॉट को आपको अपने मन से निकालना है, बस अच्छा सोचना और फील करना है। रात में उठते ही आप कुछ ना कुछ खाएं ना, और ना ही आप खाली पेट चाय या कॉफ़ी लें, इससे आपको बीमारियां भी हो सकती। मन में बस पॉजिटिव फीलिंग रखिए। नेगेटिव थॉट्स या नेगेटिव फीलिंग आपको पूरे दिन परेशान कर सकती है और ये आपको स्ट्रेस दे सकता है। में उठकर आप कोई भी वर्कआउट करिए, एक्सरसाइज करिए, योगा करिए, ये सारी चीज़ें मॉर्निंग में करना काफ़ी इजी होता है और इस टाइम हमारे पास एनर्जी होती है, हमारा मूड अच्छा होता है, तो ये सब करना हमारे लिए काफ़ी इजी हो जाएगा। मॉर्निंग में हम अपने काम को ज़्यादा अच्छे तरीके से कर भी पाते हैं और इससे फिर हमारे अंदर पॉजिटिव एनर्जी जाती है और जब पॉजिटिव एनर्जी हमारे अंदर जाती है तो हमारे अंदर से अच्छे थॉट्स भी निकलते हैं। इससे हम पूरे दिन एनर्जेटिक रहते हैं, एक्टिव रहते हैं और फ्रेश फील करते हैं। मिलती हूँ अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। अपना ध्यान रखिए। Thank you, bye bye.